तो अगर khesari Lal yadav का agreement खत्म हो चुका है तो क्या नया शतक global music junction को दिया गया है, क्या बड़ी अपडेट इस agreement को लेकर निकला है, तो इसी सब के बारे में आप सभी को बताने वाला हूं। तो भाई वीडियो पूरा लास्ट तक देखना, चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ठीक है। तो देखिए, बहुत लोगों का मानना है कि agreement खत्म हो चुका है, लेकिन बहुत लोगों का मानना है कि agreement खत्म नहीं हुआ है, क्योंकि अगर agreement खत्म हो गया होता तो khesari Lal yadav का बहुत सारा गाना प्राइवेट है तो उसे पब्लिक कर दिया गया होता, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ है। तो इस agreement को लेकर फुल्ली इन्फॉर्मेशन आप सभी को देने वाला हूँ, क्या कोर्ट का निर्देश रहा है, global music junction को क्या फटकार मिला है। यहाँ पे मैं चार्ट लगा दे रहा हूँ, आप सभी पढ़ सकते हैं और सुनिए।
दिल्ली एचसी ने khesari Lal yadav के सोशल मीडिया म्यूजिक मोनेटाइजेशन को निशाना बनाने के लिए global music junction को फटकार लगाई। दिल्ली उच्च न्यायालय ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म सहित कई संस्थाओं को नोटिस भेजने के लिए global music junction private limited को फटकार लगाई है, जिसमें उनसे भोजपुरी गायक और अभिनेता khesari Lal yadav, जिन्हें शत्रुघ्न कुमार के नाम से भी जाना जाता है, के गानों से कमाई बंद करने की मांग की गई है। न्यायमूर्ति संजीव नरूला ने बताया कि नोटिस, जिसमें संस्थाओं को उच्च न्यायालय के एकपक्षीय आदेश का पालन करने का निर्देश दिया गया था, वास्तव में अदालत के निर्देशों की गलत व्याख्या थी। ये संघर्ष ग्लोबल म्यूजिक द्वारा 2022 में यादव के खिलाफ दायर एक मुकदमे से उत्पन्न हुआ, जिसमें 30 सितंबर 2025 तक नई बौद्धिक संपदा या सामग्री विकसित करने के लिए किसी तीसरे पक्ष के साथ सहयोग नहीं करने के समझौते के उल्लंघन का आरोप लगाया गया था। एकल न्यायाधीश ने 14 अक्टूबर 2022 को ग्लोबल म्यूजिक पक्ष में एकपक्षीय निषेधाज्ञा दी।
के
हालांकि बाद में यह आदेश रद्द कर दिया गया।
गया।
इसके बाद ग्लोबल म्यूजिक ने एक अपील दायर की और सितंबर 2023 में एक खंडपीठ ने अपील के संबंध में कुछ निर्देश जारी किए। खंडपीठ ने यादव के खिलाफ एक प्रतिबंध जारी किया, जिसमें उन्हें 30 सितंबर 2025 तक अपने नए गीतों का मुद्रीकरण करने के लिए ग्लोबल म्यूजिक के अलावा किसी भी कंपनी के साथ सहयोग करने से रोक दिया गया। हालांकि पीठ ने स्पष्ट किया कि यादव को भोजपुरी फिल्म उद्योग में अपनी गतिविधियां जारी रखने की अनुमति है। साथ ही राष्ट्रीय टीवी चैनलों, सोशल मीडिया प्लेटफार्मों और मंचों पर उनका प्रदर्शन। विवाद के नवीनतम अपडेट में यादव ने एकल न्यायाधीश के समक्ष एक आवेदन दायर किया, जिसमें डिवीजन बेंच के आदेश के गंभीर उल्लंघन का आरोप लगाया गया।
के
उन्होंने दावा किया कि ग्लोबल म्यूजिक ने निर्देशों को लागू करने के प्रयास में यूट्यूब सहित विभिन्न संस्थाओं को नोटिस भेजे। इन नोटिसों में दावा किया गया है कि यादव अपने नए गाने global music junction के अलावा वितरकों, संगीत कंपनियों, निर्माताओं आदि को नहीं बेच सकते, जब तक कि संगीत उत्पादन कंपनी नए गीतों की डिलीवरी स्वीकार करने से इनकार नहीं करती, जैसा कि न्यायालय के 2023 के आदेश में निर्दिष्ट है। यादव ने तर्क दिया कि नोटिस अदालत की अवमानना है, क्योंकि वे एकल न्यायाधीश के एकपक्षीय आदेश के आधार पर जारी किए गए थे, जिसके परिणामस्वरूप उनके बड़ी संख्या में गाने अनुचित तरीके से हटा दिए गए और अब यूट्यूब पर पहुंच योग्य नहीं है।
के
जबकि ग्लोबल म्यूजिक ने प्रतिक्रिया प्रस्तुत करने के लिए समय का अनुरोध किया। न्यायालय ने कहा कि उसने डिवीजन बेंच के आदेश में उल्लिखित विशिष्ट निर्देशों को स्पष्ट रूप से पार कर लिया।
है।
न्यायालय ने कहा कि उल्लंघन प्रथम दृष्टया उन्हें अवमानना के लिए उत्तरदायी बनाता है और यादव के दावे को स्वीकार किया कि ग्लोबल म्यूजिक द्वारा जारी किए गए नोटिस ने उनकी व्यावसायिक व्यस्तताओं को काफी प्रभावित किया है, जिसके परिणामस्वरूप काम की संभावनाओं में कमी आई है क्योंकि कोई भी संस्था अब जुड़ने को तैयार नहीं है। उनके साथ न्यायालय ने आगे कहा कि ग्लोबल म्यूजिक एकपक्षीय आदेश लागू नहीं कर सकता था क्योंकि इसका अस्तित्व समाप्त हो गया था। नतीजतन कंपनी ने अपने मामले में पारित निर्देशों को गलत तरीके से प्रस्तुत किया था। ग्लोबल म्यूजिक द्वारा यह विरोध करने के बाद कि इस तरह का निर्देश उसे सीधे प्रवर्तन की मांग करने की अनुमति नहीं देगा। न्यायमूर्ति नरूला ने कहा कि कंपनी एक आवेदन दायर करके अदालत के माध्यम से प्रवर्तन की मांग कर सकती है और अदालत तब आवश्यक निर्देश जारी करेगी। वरिष्ठ अधिवक्ता संदीप सेठी और अधिवक्ता समीक्षा गोदियाल, गोविंद मनोहरन, ए कार्तिक, स्मृति सुरेश, श्रीप्रिया, गुंजन राठौड़, निश्चय शर्मा ने khesari Lal यादव का प्रतिनिधित्व किया। वरिष्ठ अधिवक्ता अखिल सिब्बल और अधिवक्ता यशवर्धन, कृतिका नागपाल, अक्षय गुप्ता, ज्ञानेंद्र शुक्ला, गौरव सक्सेना और आदित्यराज पटोदिया ने global music junction private limited का प्रतिनिधित्व किया। अधिवक्ता नील मेसन, विहान डांग, आदित्य माथुर और प्रज्ञा जैन ने यूट्यूब का प्रतिनिधित्व किया।
तो वह यही तमाम चीज़ें हैं जो कि आप सभी पढ़ सकते हैं। यहाँ पे मैंने स्क्रीनशॉट लगा दिया है। इसका मतलब ये है कि global music junction कंपनियों को जो नोटिस भेज रहा था उस पर फटकार लगा दिया गया है और इसी की वजह से जो है तमाम कंपनियों से गाना आएंगे क्योंकि उस पर रोक लगा दिया गया है। तो khesari Lal yadav का agreement पूरी तरह से खत्म नहीं हुआ है। कोर्ट ने कहा है आप अपना गाना अन्य कंपनी से रिलीज कर सकते हैं, लेकिन आपका जो पैसा का लेन देन global music junction के साथ में है वो रहेगा। तो भाई यही तमाम चीजें कोर्ट के द्वारा कहा गया है। आप सभी को इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा हो तो भाई लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। हम मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। सही भाई को जय श्री राम।